तुम तुम मुझे भला पच्चीस करोड़ जैसी बड़ी रकम क्यों देने लगे? वो तेज़ी से तफ्तीशी अफसरान की तरह पूछने लगी। उसे लगा वो मज़ाक कर रहा है। क्योंकि तुम वो करोगी जो मैं चाहता हूँ। और वो क्या है? दू बदू मारे तजस्सुस के सवाल किया। ज़्यादा कुछ नहीं, बस जब तक दादी अपने शेयर्स मेरे हवाले नहीं कर देती, तब तक तुम्हें इनके और सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के सामने मेरी बीवी बनकर रहना होगा। इस दौरान तुम्हें मुझे हर तरह मुतमईन रखना है। इतना कहते ही इसने कमर के गिर्द हिसार बांधकर खुद से करीब किया। वो अचानक नज़दीकी पर चौंकी थी। उसकी आंखें हैरत से बड़ी हुईं, ख़ास तौर पर जिस्मानी। कान के पास मुंह लाकर भराई आवाज़ में कहा। Welcome to our channel novels by Husny Kanwal. अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट Laiba सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं आप लोगों के लिए हुस्न कंवल के novel Dhadakte Dil की किस्त नंबर पाँच लेकर। तो आइए बग़ैर इंतज़ार के स्टार्ट करते हैं। सिदरा सिदरा, वो अपने घर आया था। घर में दाखिल होते ही वो ज़ोर से सिदरा का नाम लेकर चीखा। क्या हुआ वक्कास, ऐसे क्यों अपनी बहन का नाम लेकर चीख रहे हो? उसकी वालदा तेज़ी से आकर फ़िक्रमंद लहजे में पूछने लगी। इससे पहले इन्होंने कभी वक्कास को इस कदर जलाल में नहीं देखा था। इसका चेहरा मुकम्मल सुर्ख था। इसकी आंखों से जैसे शोले निकल रहे हों आग के। सिदरा सिदरा, अपनी वालदा के सवाल को मुकम्मल नज़रअंदाज कर वो सीढ़ी चढ़ने लगा। क्या हुआ है भाई? सिदरा उसकी गरजदार आवाज़ पर तेज़ी से अपने कमरे से निकलकर अभी दरवाजे तक ही आई थी कि सामने इस खूबरू नौजवान को अपने सामने खड़ा पाया। क्या हुआ है ये तुम मुझसे पूछ रही हो? तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई मेरी बीवी पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर उसके घर पुलिस भिजवाने की? सिदरा का बाजू जनूनी गिरफ्त में पकड़कर झंझोड़ते वो चिंघाड़ा। सिदरा को इसके इतने ख़तरनाक रिएक्शन की ज़र्रा बराबर भी उम्मीद ना थी। इनके दरमियान तो लड़ाई झगड़े उरूज पर थे, हत्ता कि तलाक होने वाली थी, फिर वो उसकी खातिर क्यों लड़ने आ गया था, वो भी अपनी ही छोटी बहन से। भाई उसने मेरी अंगूठी चुराई थी इसलिए, सिदरा ने मगरमच्छ के आंसू बहाते जवाब दिया। अरे क्या हो गया है वक्कास, क्यों तमाशा कर रहे हो घर आकर? सारे मुलाजमीन तमाशा देख रहे हैं हमारा। महविश बेगम निहायत बेजारी से वक्कास पर बिगड़ने लगी। मैं तमाशा कर रहा हूँ? कुछ खबर भी है आपको कि आपकी लाडली क्या करती फिर रही है? वो अंगारे बरसाने लगा। ओहो कूल डाउन प्लीज़, आराम से बताओ हुआ क्या है? आपकी लाडली मेरी बीवी को एक मामूली सी अंगूठी के लिए जेल भेज रही थी और अब भी आप चाहती हैं कि मैं कूल बिहेव करूं? वो गुस्से से भपर कर बोला तो महविश बेगम लापरवाही से बोली, बच्ची है, हो गई गलती, वैसे भी तुम्हारी तो डाइवोर्स होने वाली है। अपनी माँ की बात सुनते ही उसने आग बरसाती निगाहों से सिदरा की जानिब देखा।
उसने अपना थूक निगला था। अब ऐसे क्या देख रहे हो, छोड़ो बच्ची को। एक तो उसकी अंगूठी चुरा कर ले गई वो और तुम हो के बजाय उससे पूछताछ करने के यहाँ आकर इसी बेचारी पर चीख रहे हो। महविश बेगम को कोई फ़र्क नहीं पड़ता था किरण के जेल जाने से। वो तो बस किसी भी तरह इस लड़की को वकास की ज़िंदगी से निकालने की ख्वाहिशमंद थी। मॉम अपनी नफ़रत में इतना अंधा बनना भी अच्छा नहीं। वो भपर कर दांत पीस कर महविश बेगम की आंखों में झांकते हुए गोया हुआ। और तुम कान खोल कर सुन लो, किरण से जाकर माफ़ी मांगोगी तुम, समझी? वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो उसे उंगली दिखाकर वार्निंग देता पलट कर चल दिया था। मॉम मैं इस किरण से माफ़ी नहीं मांगने वाली, मैं बता रही हूँ। सिदरा तेश के आलम में कतई लहजे में कहती अपने कमरे में चली गई। किरण तुम्हारी वजह से सारे मुलाजमीन के सामने मेरा भाई मेरी बेइज्जती करके गया है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी। सिदरा को बहुत नागवार गुजरा था वकास का खुद पर चीखना। वो अपने कमरे में आकर गुस्से से सारा सामान फेंकते जुनूनी अंदाज में बोली। वहीं दूसरी जानिब वो अपने कमरे में बैठी रो रही थी। पुलिस को अचानक एक कॉल आई थी जिसके बाद वो इसे छोड़कर चले गए थे और कुछ भी ना कहा। किरण को यकीन था कि ये सब वकास ने उसे डराने के लिए किया है। अभी वो रो ही रही थी कि उसके कमरे का दरवाज़ा नॉक हुआ। अपने आंसू बेदर्दी से पोंछते वो दरवाज़ा खोलने आई। तुम? दरवाज़ा खोलते ही जिस आखिरी शख्स की वो उम्मीद कर सकती थी वो था वकास अब्बासी का उसके दरवाजे पर होना। वो बगैर कुछ कहे कमरे में घुसा चला आया था, फिर पूरे कमरे का तनकीदी जायज़ा लेने लगा। कमरा उसके घर के वॉशरूम से भी छोटा था। फिर ऊपर से सिंगल बेड। किरण को किस कदर फैलकर सोने की आदत थी क्या वो नहीं जानता था? वो सो कैसे रही है इस सिंगल बेड पर? वो यही सोचकर अपनी ठोड़ी हल्के से खुजाने लगा। कमरा बहुत छोटा, सादा और खाली था। किरण जज्बा होकर उसके सामने आकर खड़ी हुई। क्यों आए हो तुम यहाँ? उसकी आवाज़ ज़ुकाम भरी थी जो बताने के लिए काफ़ी थी कि अभी रो कर चुकी है। वो ट्वीट किसने की थी किरण? आखिरी बार पूछ रहा हूँ। एक कदम और करीब आकर उसके रुखसार पर आते बाल कान के पीछे करते धमकी आमेज़ लहजे में पूछा। मुझे क्या पता, और हाथ मत लगाओ मुझे। वो खासा झिंझला कर उसका हाथ खुद से हटाने लगी। ठीक है, ना कबूल करो, मैं ही बता देता हूँ वो ट्वीट फ़रहा राशिद ने की थी। फ़रहा का नाम उसने खासा जोर देते हुए अदा किया। फ़रहा? वो ज़ेरे लब बड़बड़ाई। ये मुमकिन था कि फ़रहा हो क्योंकि वो वाहिद थी जो जानती थी कि वो तलाक मांग रही है। जब फ़रहा को इल्म हुआ कि वकास किरण बेचारी को बीच रास्ते में गाड़ी से उतार कर चला गया, वो भी सुनसान इलाके में, तो इसे बहुत गुस्सा आया। इसलिए इसने वकास के ख़िलाफ़ फ़ेक अकाउंट बनाकर ट्वीट की। दुनिया को बताया कि उसका असल रूप कितना भयानक है।
कि एक तरफ ना सिर्फ वो अपनी बीवी को चीट कर रहा है बल्कि उसे खुद से ज़बरदस्ती निकाह में बांध कर भी रख रहा है, जिसकी वजह से वकास का इमेज बहुत ख़राब हो रहा था अवाम में। अब भी कह दो कि नहीं जानती तुम कि फ़राह राशिद कौन है। वो तंज़िया बोला तो मुकाबिल खामोश हो गई। अब भी कबूल नहीं करोगी कि ये तुमने किया है? ठीक है, अब पुलिस अपने तरीके से उगलवाएगी। वो इत्मीनान से अपने हाथ पैंट की जेब में डालते हुए बोला तो मुकाबिल की आंखें मारे शौक के उठी। फिर से पुलिस? वो एहतजाजन बोल उठी। हाँ, मगर बेफिक्र रहो, तुम्हें नहीं पकड़वाऊंगा। वो अलग बात है, तुम्हारा साथ देने वालों को छोड़ूंगा भी नहीं। उसने जताते हुए कहा तो किरण की आंखें हैरत से फैलीं। फरहा की तबीयत पहले ही ख़राब थी, वो उसे जेल कैसे जाने दे सकती थी। वो ट्वीट तो उसने ज़रूर उसी की मोहब्बत में की होगी। किरण ये सोच नहायत परेशान होकर अपने होंठ काटने लगी। उसके हाथ पाँव ठंडे पड़ने लगे मारे खौफ के। वो वकास अब्बासी से किसी अच्छाई की उम्मीद नहीं रखती थी। वो बीमार है अभी, किरण लचकदार अंदाज में बताने लगी कि शायद इस जालिम को थोड़ा सा रहम आ जाए। तो? मुकाबिल लापरवाही से। कल पूरी रात अस्पताल में गुजारी है उसने। आवाज़ रूहानसा हुई। तो? फिर वही लापरवाही। तो उसे छोड़ दो, मैं चली जाऊंगी जेल। वैसे भी वो ट्वीट मैंने करवाई थी उससे। फरहा पर यह मुसीबत कभी ना आती अगर वो उसके घर आकर ना रहती। ये सब उसी की वजह से हो रहा है, ये सोच वो गिल्ट में मुब्तला हुई। उसने सारा गुनाह अपने सर ले लिया। हम्म। वो आहिस्तगी से इस्बात में सर हिलाने लगा। नहीं, मैं फरहा को ही भेजूंगा। वो अकड़ कर अपनी भरमदार आवाज़ में तहम्मुल से गोया हुआ। मगर मैं कह रही हूँ ना, ये सब मैंने करवाया है। इस बार किरण की आवाज़ में दबा दबा गुस्सा नुमाया था। शर्म भी आती है तुम्हें? कितनी ढिटाई से बोल रही हो मेरे सामने कि ये सब तुमने करवाया है। वो इत्मीनान से खड़ा शख्स अचानक ही भड़क कर उस पर चीखा तो वो चौंक कर एक कदम पीछे हुई। फ़िलहाल पाँच मिनट दे रहा हूँ तुम्हें। अपना सामान उठाओ और मेरे साथ घर चलो या फिर फरहा को पुलिस के हवाले कर दो। तीसरा कोई ऑप्शन नहीं। उसे पीछे जाते देख फौरी उसके कमर के गिर्द हाथ हाइल कर उसे झटके से खुद के करीब किया। वो उसके सीने से आ लगी थी। उसकी आंखों में झांकते एक एक लफ्ज़ जताते हुए कहा। वो सुर्ख डोरे आंखों में सजाए उसे शिकवे व कदूरत से तक रही थी। बहुत नफ़रत थी आज इन आंखों में जिनमें वो जिनमें वो मोहब्बत देखने का आदी था। दिल में अजीब सा दर्द उठा उसकी आंखों में अपने लिए कदूरत देख। मज़ीद नज़रें ना मिला सका वो। नज़र फेर कर उसकी नाजुक कमर को अपने हिसार से आज़ाद करता बाहर चल दिया। उसे यकीन था वो आएगी पीछे। कल उसकी सालगिरह थी। सुबह से ही उसकी माँ और दादी ने आकर अलमेराज मेंशन में बैठ जाना था। अगर किरण न हुई घर में तो हज़ारों सवालों के जवाब देने पड़ते। किरण का न होना महविश को यकीन दिलाने के लिए काफ़ी था कि तलाक की खबर सच्ची है। अब ये बात उसके हाथों से निकलने लगी थी। वो तो शुक्र है उस ट्वीट के पीछे फ़राह निकली, किरण की ही सहेली, और उसे रास्ता मिल गया किरण को इमोशनली ब्लैकमेल करने का।
घर वापस लाने के लिए। माना उसे दुख पहुँचा था किरण के इस ट्वीट करवाने वाले अमर पर, मगर वो ज़ाहिर नहीं होने दे रहा था। इस नादान लड़की ने क्या सोचकर वो ट्वीट करवाई? क्या वो वकास की पावर को हल्का ले रही थी या उसकी ज़हानत को? चलो फ़रह को बहाने के बचाने के लिए फ़रह को बचाने के लिए वो मजबूर थी इस सितमगर की बात मानने पर। अपना पर्स उठाकर मरे कदम लेती बाहर आई। इसके लिए ड्राइवर ने पैसेंजर सीट का डोर खोला। वो खामोशी से बैठ गई। किरण का खूबसूरत चेहरा इस कदर मुरझाया हुआ था कि लगा अभी रो देगी। उसके चेहरे पर दूर दूर तक कोई खुशी नहीं थी अपने घर वापस जाने की। उसे देख कोई भी बता सकता था कि वो बिल्कुल खुश नहीं है। उसका मुरझाया चेहरा वकास के सीने में आग लगा रहा था। वो घर पहुँचे तो ड्राइवर ने ही उसके लिए डोर खोला। वो चुपचाप उतरकर अंदर चल दी। वकास उसे घर छोड़कर ड्राइवर के साथ अपने ऑफिस चला गया। एक अजीब सी इत्मीनानी महसूस हुई दिल को कि अब जब वापस आएगा तो इसकी बीवी घर पर मिलेगी, वो सोगवार खामोशी नहीं जो उसे जहर लगने लगी थी। सिर्फ एक औरत ही है जो ईंट पत्थर के मकान को मर्द के लिए घर बनाती है। बगैर औरत का मकान ऐसा होता है जैसे गोया उसकी रूह निकाल ली गई हो और ये बात वकास ने बहुत जल्दी महसूस कर ली थी। अगला सीन। वो आज जल्दी घर लौटा था। घर में दाखिल हुआ तो मामूल के मुताबिक खामोशी का राज था। वो डायरेक्ट अपने कमरे की जानिब बढ़ा। कमरे में अंधेरा छाया हुआ था, मगर पीली लैंप की रोशनी में एक वजूद बेड पर बेसुध सा लेटा नजर आ रहा था। कुछ ना कहा, बस सामान सोफे पर रखकर फ्रेश होने चला गया। फ्रेश होकर लौटा तो कमरे की लाइट्स ऑन की। वो करवट बदलकर उसकी जानिब अपनी पुश्त कर गई। वो हसीन वजाहत से मालामाल नौजवान बखूबी वाकिफ़ था ये नाराज़गी है। उसने काफ़ी दिनों तक ऐसे ही चलना है। उसने कोई तवज्जो न दी। आईने के सामने बाल बनाकर वो कमरे से बाहर जाने ही लगा था कि निगाह अचानक उसके बाजू पर गई। उसके हाथ की सफ़ेद जिल्द पर चोट का निशान अलग ही नुमाया हो रहा था। ये चोट कैसे लगी तुम्हारे? वो अक्सर फुल आस्तीन में मिलती थी इसे, इसलिए एक्सीडेंट के बाद ये पहली बार था जब वो उसकी चोट देख रहा था। कुछ पूछा है मैंने? उसका सवाल कमरे की खामोशी में कहीं गायब हो गया, जिस पर वो बरहम होकर अपने सवाल का जवाब देने पर जोर देने लगा। कार एक्सीडेंट में लगी थी। वो बगैर उसकी जानिब मुतवज्जह हुए कंबल मुंह तक ओढ़ते बोली। क्या? कब? उसके लहजे में फ़िक्र उभरी थी। उसने कोई जवाब ना दिया। जवाब देना इन वक्तों की याद दिला गया जब वो नई नई उसकी ज़िंदगी में आई थी। एक अजनबी लड़की मगर बहुत दिमाग खाऊ। ज़रा सी चोट लगी नहीं, आ गई उसे दिखाने। वकास ये हो गया, वकास वो हो गया। हत्ता कि ज़रा सा कट भी लग जाता तो फ़ौरन कॉल करके बताती। किरण की छोटी छोटी तकालीफ बताने की आदत उसे चिड़चिड़ा कर देती थी।
मगर आज जब वो नहीं बता रही थी तो दिल दुखा। लगा जैसे दिल का कोई टुकड़ा खो गया हो। वो कब इतनी बदली कि अपनी तकालीफ उससे छुपाने लग गई और उसे खबर तक ना हुई। शादी का रिश्ता भी हर कुछ दिनों बाद अपडेट मांगता है। वो कारोबार, पेरेंट्स, रिश्तेदारों, दोस्तों में लगा रहा, हत्ता कि उसकी शादी डेथ लाइन पर आ पहुंची। वो खामोशी से बाहर निकल आया। सर खाना लगा दूं? राबिया फ़ौरन पूछने लगी। हाँ, और मैम का? तुम्हारी मैम जब उठें तो इन्हें अलग से दे देना। ओके सर। वो असबात में सर हिलाकर खाना टेबल पर सजाने लगी। अगला सीन। रात के एक बज गए थे। नींद तो आंखों से कोसों दूर थी। उसे अब भूख लगने लगी थी। यकीन था कि वक्कास सो चुका होगा, मगर वो कमरे में नहीं आया था। शायद बराबर वाले कमरे में सो गया हो। वो यही सोचते उठकर नीचे आई। पूरे घर में अंधेरा था। वो किचन में आई। फ्रिज में खाने रखे थे, मगर उसका दिल ना चाहा। उसने अपने लिए मैगी बनाने का सोचा। अभी वो मैगी बना ही रही थी कि अपने पीछे किसी की आहट महसूस हुई। वो राबिया को गुमान कर सुकून से खड़ी चमचा चलाने लगी। एक प्याला मेरा भी बना देना। अचानक आई रोबदार आवाज़ पर उसके कान खड़े हुए। वो तेज़ी से पलटी। तुम क्या समझते हो मुझे? ज़बरदस्ती उठाकर घर ले आओगे और मैं तुम्हारे लिए वापस फ्री की सर्वेंट बन जाऊंगी? अगर तुम ऐसा सोच रहे हो ना तो मिस्टर वक्कास अपने ख्वाबों की दुनिया से जागो। मैं तुम्हारे लिए कुछ नहीं बनाने वाली और ना ही मैं तुम्हारी पहले जैसी कोई खिदमत करूंगी, समझे? वो खासा जज्बा होकर आंखें दिखाते हुए बोली। ठीक। वो दोनों हाथ फोल्ड कर इत्मीनान से गोया हुआ। उसका इतना ठंडा रिएक्शन देख वो दांत कचकचाने लगी। चलो तो फिर एक डील करते हैं। मुझे कोई डील नहीं करनी तुम्हारे साथ। वो भपर कर कतई लहजे में बोली। बेवकूफ़ों की तरह हर बात बीच में मत काटा करो, पहले सुन लो पूरी बात। उसने डपट भरे लहजे में कहा तो मुकाबिल दिल ही दिल में कुड़कुड़ाने लगी। कड़वा करेला कहीं का, जब देखो सुनाता रहता है। मैं तुम्हें पूरे पच्चीस करोड़ दूंगा। उसका बस इतना कहना था कि किरण की आंखें हैरत से फैलीं। कित कित कितने? उसकी ज़बान तक लड़खड़ा गई थी। पूरे पच्चीस करोड़। खासा महजूज हुआ था उसका रिएक्शन देख। वैसे अपनी बात दोहराना जहर लगता था उसे, मगर इस लम्हे बड़ी खुशी से जताते हुए दोहराने लगा। तुम तुम मुझे भला इतनी बड़ी रकम क्यों देने लगे? वो तेज़ी से तफ्तीशी अफसरान की तरह पूछने लगी। उसे लगा वो मजाक कर रहा है। क्योंकि तुम वो करोगी जो मैं चाहता हूँ। और वो क्या है? दू बदू मारे तजस्सुस के सवाल किया। ज़्यादा कुछ नहीं, बस जब तक दादी अपने शेयर्स मेरे हवाले नहीं कर देती तब तक तुम्हें उनके और सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के सामने मेरी बीवी बनकर रहना होगा। इस दौरान तुम्हें मुझे हर तरह से मुतमईन रखना है। इतना कहते ही उसने कमर के गिर्द हिसार बांधकर खुद से करीब किया। वो अचानक नज़दीकी पर चौंकी थी। उसकी आंखें हैरत से बड़ी हुईं, ख़ास तौर पर जिस्मानी। कान के पास मुंह लाकर भराई आवाज़ में कहा, नो वे। उसकी बात सुनते ही आँखों में ज्वाला मुखी फटी थी। निहायत सख्ती से इनकार किया। इनकार की कोई गुंजाइश नहीं। वो भराई आवाज़ में कहता उसकी नाक से अपनी नाक मिस करने लगा। कितने ही दिनों बाद उसकी महक नज़दीक से महसूस की थी। इस हरजाई की कुर्बत का अपना ही एक चार्म था। उसकी भराई आवाज़ कानों को दहका गई थी। लगा जैसे जल रहे हों। मुझे मंजूर है, मगर लास्ट वाली शर्त नहीं। वो अपने दोनों हाथ उसके सीने पर रखकर खुद से दूर धकेलने की कोशिश करते हुए पुख्ता लहजे में बोली, जबकि वो तो तुम पर एज आ वाइफ वैसे भी फ़र्ज़ है। कहाँ अपनी मोहब्बत ऐसे लुटाती थी वो लड़की के गुमान होता कि उसी से साँसें चल रही हों। और और आज हाल ये है कि पच्चीस करोड़ जैसी बड़ी रकम पर भी उसे खुद के करीब आने नहीं दे करीब आने देने के लिए राज़ी नहीं। खासा जताते हुए उसका फ़र्ज़ याद दिलाया। ओ देखो ज़रा, फ़राइज़ की बात कौन कर रहा है। वो गहरा तंज़ का तीर मारते मुस्कुरा कर बोली, पचास करोड़। उसने रकम दुगनी की तो मुकाबिल बेयकीनी से उसे तकने लगी। मुफ्त में मिली थी तो कदर ना की ज़ालिम ने कभी। वो ये सोच रंजीदा सी मुस्कुरा दी। क्यों क्यों मुझ पर इतना पैसा ज़ाया कर रहे हो? क्या तुम्हारी महबूबा खुश नहीं रखती तुम्हें? इस लड़की की आँखों में बड़ा गुरूर व मान उभरा था ये सवाल करते वक्त। वो मुस्कुरा रही थी मगर वो मुस्कुराहट बहुत चुभती हुई सी मालूम हुई मुकाबल मुकाबिल को। मेरी कोई महबूबा नहीं। हाँ कभी समझता था कि महबूबा और बीवी एक ही शय का नाम है, मगर शायद मैं गलत था। उसने संजीदगी से जवाब दिया। उसका लहजा चोट करने वाला था मगर मुकाबिल ने ध्यान न दिया। बातें मत बनाओ, ये कहो छूने नहीं देती तुम्हें। एक्ट्रेस है ना, आखिर मेरी तरह तुम पर अपना फिगर थोड़ी वार सकती है। वो इतरा कर बोली। साथ जताया भी कि क्या क्या वारा है तुझ पे ए हरजाई, जिसकी तुझे कुछ कदर ही नहीं, कुछ मोल ही नहीं। हो गया, मैगी जल रही है तुम्हारी। वो उसे छोड़कर दूर हटते सपाट से लहजे में बोला। साथ साथ तवज्जो देगची की जानिब की। ओ नो। वो फ़ौरन भागी। मेरी ऊपर कमरे में ले आना। वो हुक्म सादिर करता उसे किचन में छोड़कर चला गया। अल्लाह पूरी जल गई ये तो, अब नई बनानी पड़ेगी। उसने जली देगची उठाकर साइड की और फिर नए सिरे से मैगी बनाई। इस बार ज़्यादा तैयार की ताकि वो खड़ूस भी खा सके। मैगी लेकर ऊपर आई तो वो बेड पर बैठा अपना सेल चला रहा था। उसे देखते ही अपने फैले पाँव सुकेड़े। वो उसके आगे मैगी का प्याला रखकर खुद सोफे की जानिब बढ़ गई। उसने कुछ न कहा। ये पहली बार था कि जब वो एक साथ खाना खा रहे थे मगर अलग अलग बैठकर। उसने अपने मैगी का प्याला शीशे की मेज़ पर रखा और ख़ुद अपने बालों का जूड़ा बांधने लगी। उसकी सुराहीदार गर्दन अलग ही चमक रही थी। वकास खामोशी से उसे प्यासों की तरह देखने लगा। उसके एक एक अमल पर वो निगाह जमाए बैठा था।
वो मैगी खाने लगी। जब अपना प्याला खा चुकी तो उठी। जानती जो थी वकास को चिढ़ है सुस्त लोगों से। अगर खाने के बाद एक मिनट भी उसके सामने बर्तन रखे रहे तो वो बहुत बरहम हो जाया करता था। किरण उठकर उसका प्याला लेने आई तो देखा वो अभी भी खा रहा है। वकास के खाने की स्पीड उससे ज़्यादा थी। फिर उसका प्याला भरा हुआ कैसे? वो उलझी, मगर कुछ कहा नहीं। बस खामोशी से वापस जाकर सोफे पर बैठ गई और उसके ख़त्म करने का इंतज़ार करने लगी। जब वो खा चुका तो बर्तन उठाकर ले गई। वो वापस आई तो वो सोने लेट चुका था, मगर किरण उसके बराबर में ना लेटी। तकिया बेड से उठाकर सोफे पर रखा। हमारी डील हुई है। उसे सोफे पर सोता देख वो मज़ीद खामोशी बरकरार ना रखा ना रख सका। मैंने मंजूर नहीं की, वो भरम से बोली। सोच लो, क्योंकि अगर तुम वो डील मंजूर ना भी करो तो भी मेरी बीवी हो और मेरे फ़राइज़ की पाबंद, खासा जताने वाले अंदाज में गोया हुआ। जैसे बता रहा हूँ, डील कबूल ना भी करे तो भी भाग नहीं सकती उससे। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी और ना ही कोई डील। चुपचाप तलाक के पेपर्स पर साइन करो और आज़ाद करो मुझे। कैसे मर्द हो तुम? एक औरत तुम्हारे साथ खुश नहीं, तुमसे आज़ादी मांग रही है, मगर तुम उसके साथ ज़बरदस्ती रहने पर तुले हो। वो भपर कर दांत पीसते हुए उसके मिर्चें लगाने लगी। शुक्र करो वाकई मर्द हूँ, वरना जितनी ज़बान दराजी तुम कर रही हो इतने में तो तलाक का तौक अब तक डाल चुका होता तुम्हारे गले में, बददिमाग औरत। वो गुस्से से भपर कर कहता कमरे से बाहर चला गया था। उसके जाते ही वो रोने लगी। क्यों आखिर ये जालिम उसे आज़ाद नहीं कर देता? जब अना से मोहब्बत है, वही उसके बच्चे की माँ बनने का हक रखती है, तो फिर उसे क्यों बांध कर रख रहा है? क्यों उसकी ज़िंदगी से खेल रहा है? चाहता क्या है आखिर? वो फूट फूट कर रोने लगी। रोते रोते कब सोई उसे खबर नहीं। अगला सीन। आँख खुली तो खुद को बेड पर पाया। हवास बहाल हुए तो महसूस हुआ किसी के हसार में पूरा वजूद जकड़ा हुआ है। अगले ही पल हवास पूरे बहाल हुए जब अपने बराबर में वकास को सोता पाया। उसकी गर्म साँसें वो अपने चेहरे पर महसूस कर रही थी। उठना उठना चाहा तो मुकाबिल ने पहले से ज़्यादा खुद में भींच लिया। क्या कर रहे हो? मेरी हड्डियाँ तोड़ना चाहते हो क्या? वो झिंझला कर बोली। तोड़ना तो ज़बान चाहता हूँ, वो नींद में जवाबदा हुआ मगर आंखें ना खोली। ज़बान में हड्डी नहीं होती, वो मुंह बसोर कर बोली, जैसे उसके इल्म में इजाफ़ा कर रही हो। बस यही तो सारा गम है। अचानक ही उसे वक्त का ख्याल आया। किरण को छोड़ वो तेज़ी से उठकर बैठा। ओ शिट! ये पहली बार था ज़िंदगी में जब उसकी आंख देर से खुली थी। वो कैसे इतना लंबा सो गया उसे यकीन ना आया। नौ बज गए। मेरी ज़रूरी मीटिंग थी। उफ़! वो तेज़ी से तैयार होने लगा। वो तैयार कम हो रहा था, पैनिक ज़्यादा मचा रहा था। कूल डाउन, मशीन नहीं हो तुम, इंसान के बच्चे हो। क्या हो गया अगर एक दिन सुकून से सो लिए? किरण खासा झिंझला कर उठकर बैठते हुए बोली। करोड़ों की मीटिंग्स थी मेरी, दो घंटे सोकर करोड़ों का नुकसान हो गया है मुझे। तुम्हें क्या पता? वो खासा भरम होकर शर्ट पहनते हुए जवाब देने लगा।
ऐसे पैसों का क्या फ़ायदा जिसके होते तुम्हें सुकून नसीब नहीं। वो उसे समझाने की कोशिश करने लगी। ये उसका नज़रिया था ज़िंदगी को देखने का कि पैसा वो पैसा भी वही अच्छा जो इंसान का सुकून बर्बाद ना करे। शट अप, ये पैसा है तभी तो तुम यहाँ हो। अगर ये ना हो तो सबसे पहले तुम ही मुझे छोड़कर भागोगी। उसके तल्ख जुमले किरण की रूह को ज़ख्मी कर गए थे। लगा जैसे दिल के टुकड़े किए हों जालिम ने। मैं मैं ऐसी नहीं हूँ, वो एलानिया बोली, जिस पर बजाय जवाब देने के वो तंजिया मुस्कुराता अपना ब्रीफ केस उठाकर बाहर चल दिया। उसकी मुस्कुराहट तन बदन में आग सुलगा गई थी। उसे अपनी आंखें जलती महसूस हुई और दिल शदीद भारी होता। वो फिर रोने लगी थी। ठीक है, अगर मैं अव्वल भी लालची हूँ और आखिर भी, तो फिर खाली हाथ क्यों जाऊँ यहाँ से? मुझे पता है जब तक दादी अपने सारे शेयर्स व पावर इसके नाम नहीं करती, ये खड़ूस मुझे तलाक नहीं देने वाला। मैं इसके पाँव की वो बेड़ी हूँ जिसे ये तोड़ना तो चाहता है मगर दादी की नाराज़गी के खौफ से तोड़ नहीं पा रहा। इन सब के आखिर में वकास को अपनी महबूबा व पावर दोनों मिल जाएगी, मगर मेरा क्या? मेरी कुर्बानियों व मोहब्बतों का क्या? इनकी तो कोई कदर कीमत नहीं, तो फिर मैं ही क्यों खाली हाथ जाऊँ? क्यों अपना सब कुछ लुटा कर भी मैं खाली हाथ लौटूं? बहुत हो गया, अगर तुम्हें लगता है मैं लालची हूँ तो आज से मैंने मान लिया कि मैं लालची हूँ। उसने अपने आंसू बेदर्दी से पोंछे थे और सेल निकाल कर वकास को कॉल की। जल्दी बोलो। दूसरे जानिब से कॉल रिसीव होते ही बेरुखी व उजलत भरी आवाज़ मौसूल हुई। मुझे मंजूर है डील, मगर एक शर्त के साथ। क्या? वो तजस्सुस से इतनी बड़ी रकम के बाद भी शर्त की गुंजाइश निकलती थी। वो यही सोच बरहम हुआ। तुम मेरी ज़ाती ज़िंदगी में मदाखलत नहीं करोगे। किसी सूरत नहीं। मैं कहाँ जाती हूँ, क्या करती हूँ, किसके साथ हूँ, तुम्हारा उस सबसे उस सब बातों से कोई मतलब नहीं। मेरी बर्थडे है आज। मॉम और दादी पहुँचने वाले होंगे। अगर मॉम सख्ती करें तो बर्दाश्त कर लेना। उसने दाल का जवाब चना देकर कॉल मुनक़ता कर दी। इस कड़वे करेले ने मेरी बात सुनी भी है या नहीं? वो मुंह बिगाड़ कर बोली। कुछ ही देर गुजरी थी कि वकास की दादी व वालदा सिदरा वालदा और सिदरा सब अलमेराज मेंशन आ पहुंचे थे। सिदरा और महविश इस बार बड़े खुश थे कि किरण की शक्ल देखनी नहीं पड़ेगी, मगर दरवाजे पर ही किरण को welcome करता पाकर दोनों माँ बेटी को ज़बरदस्त झटका लगा और सारी खुशी धरी की धरी रह गई। अच्छा जी, एपिसोड पर आप लोग अच्छा सा रिव्यू ज़रूर दीजिएगा ताकि हमारी novels का जो है हौसला बढ़े।